वेल, बच्चों अगर आप NEET 24 की तैयारी करते हैं तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखिएगा। यूट्यूब पर यह पहला वीडियो है जहां पर आपको Chapterwise Weightage बताया जाएगा एज पर the new जो सिलेबस आपका एनटीए ने प्रपोज किया है। इस वीडियो में हम लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों के Chapterwise Weightage के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे एक बार उसका अपन सिनॉप्सिस देख लेते हैं जी। सबसे पहले बच्चों अपन ये बात करेंगे, एक सरप्राइज आप लोगों के लिए मैंने प्लान किया है बहुत ही अच्छा, जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगा, वो उसके बारे में। फिर आपकी बायोलॉजी यूनिट वाइज Weightage क्या होगी, फिर क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की Chapterwise Weightage क्या होगी, फिजिक्स की यूनिट वाइज Weightage, फिर फिजिक्स की Chapterwise Weightage, फिर केमिस्ट्री की यूनिट वाइज Weightage और तुम्हारी केमिस्ट्री की Chapterwise Weightage आपकी होगी जी। आप लोग इस वीडियो को बच्चों 1.5x के स्पीड पर लगा लो, सो that कि आप लोग का बिल्कुल भी समय वेस्ट ना हो, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखना, बहुत ही ज्यादा आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो ये होने वाला है। सबसे पहले एक सरप्राइज से अपन शुरू करते हैं। वेल, मेरे प्यारे बालकों, 13 दिसंबर, इसका मतलब कल से, कल शाम 6 बजे से हम लोग शुरू कर रहे हैं एक new series PYQs chapter wise. बच्चों यहां पर हम लोग क्या करेंगे, चैप्टर वाइज आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। 13 तारीख जो कि आपका ट्यूसडे का दिन है, डेली ट्यूसडे से मतलब 13 तारीख से लेकर डेली आपकी चैप्टर वाइज प्रैक्टिस में करवाने वाला हूं। डे वन में अपन लिविंग वर्ल्ड और Biological Classification, यहाँ पे लास्ट लास्ट 33 इयर्स के जितने भी पॉसिबल आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बने हुए हैं चैप्टर वाइज, वो हम लोग डिस्कस करेंगे अनअकैडमी के फ्री स्पेशल क्लास में, जो कि आपका पोल बेस्ड होता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप लोग जल्दी से एनरोल कर लेना। अगर आप इस सीरीज के लिए तैयार हो, कमेंट सेक्शन में हैशटैग रेडी आप लोग जरूर से छोड़ दीजिएगा। इस प्रकार से मैंने अभी 3 क्लास का लिंक बनाया हुआ है, और भी क्लासेस के लिंक आपके बनते हुए चले जाएंगे, और ये क्लास आपकी डेली शाम को 6 बजे होगी जी। और ये फ्री पोल बेस्ड है। पोल बेस्ड का मतलब क्या बच्चों, आपको यहाँ पे लीडर बोर्ड मिलेगा और आप लोग अपने रिजल्ट को ट्रैक कर सकते हो। और पीवाईक्यूज करना बहुत जरूरी है, तुमने कहावत तो सुना होगा ना, ओल्ड is gold, ठीक है। एनरोल कर लेना और कमेंट सेक्शन में हैशटैग रेडी आप लोग जरूर से लिख दीजिएगा। आइए अभी हम लोग हमारे वीडियो के ऊपर आते हैं जी। सबसे पहले बच्चों अगर अपन क्लास इलेवेंथ के अगर यूनिट वाइज Weightage के बारे में बात करेंगे, डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड जो है बच्चों वो हमारा 11% आपका बनाता है जी। और structural organisation in plants and animal, जिसमें मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी और स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन आता है, वो 7% आपका उसका Weightage है। सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन का Weightage ज्यादा है, इसमें 3 चैप्टर आते हैं, cell unit of life, biomolecules and cell cycle and cell division. अब ये तुम्हारा जो यूनिट है ना बच्चों, वो आपका कॉन्सेप्चुअल यूनिट है, तो कहीं ना कहीं इसका जो Weightage है ना NEET 24 में आपका बढ़ने वाला है, है ना। NEET 24 में इस यूनिट का Weightage बढ़ाएगा cell cycle and cell division, तो ये आपको अच्छे से करना पड़ेगा। प्लांट फिजियोलॉजी का Weightage आपका 7%। अब ये 7% 3 चैप्टर मिलकर कंट्रीब्यूट करने वाले हैं, कौन कौन से? Photosynthesis, respiration and plant growth and development. और सबसे ज्यादा जो Weightage है बच्चों वो है आपके पास ह्यूमन फिजियोलॉजी का। आप इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते हो। पहले 7 चैप्टर थे, अभी सिर्फ 6 चैप्टर है, लेकिन मैं तुमसे कहूंगा कि तुम डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन जरूर से पढ़कर जाना बच्चों, ये तुम्हारे पेपर में गारंटी है कि यहां से सवाल बनना ही बनना है आपको।
ठीक है, ये हो गया क्लास इलेवेंथ का Weightage. आइए क्लास ट्वेल्थ के बारे में अगर हम बात करेंगे, रिप्रोडक्शन, अब यहाँ पे रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म तुम्हारा डिलीट हुआ है, लेकिन human reproduction and sexual reproduction in flowering plant ये मिलके आपके अच्छा खासा कंट्रीब्यूट करते हैं ग्यारह परसेंट। ठीक है, और सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो है जेनेटिक्स और इवोल्यूशन का। अब यहां से भी आपके बच्चों कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस बनेंगे, ऐसे वैसे नहीं बच्चों, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन नाइनटीन परसेंट ये कंट्रीब्यूट करता है आपका। अब बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर, अब इसमें से स्ट्रेटेजीज का जो चैप्टर है उसको डिलीट कर दिया गया है। एक्चुअली में ये तुम्हारे पास छह परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा था, बट वो चैप्टर डिलीट होने के बाद दो परसेंट कम हो गया, और वो दो परसेंट कम होकर आपका बायोटेक एंड एप्लीकेशन में आ गया है, और बायोटेक एंड एप्लीकेशन आपका बच्चों दस परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, और बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर आपका ओनली फोर परसेंट। ठीक है, इकोलॉजी और एनवायरमेंट आपका पांच परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करेगा, because यहाँ पे फैक्चुअल बेस्ड आपके क्वेश्चंस आते हैं जी। अगर अपन यूनिट वाइज बात करेंगे बच्चों तो जेनेटिक्स आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रिप्रोडक्शन यूनिट आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बायोटेक और आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी और डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड, और आपका बच्चों है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। ये यूनिट वो यूनिट है जिसके ऊपर आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है, और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि NEET 24 में मैक्सिमम क्वेश्चन इस यूनिट से आपके बनने वाले हैं। ठीक है, चलो बच्चों अगर अपन Chapterwise Weightage के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर मेरे पास है ना चार साल का डेटा है। दो हज़ार, अगर तुम यहाँ पे देखोगे दो हज़ार तेईस, बाईस, इक्कीस और बीस का डेटा है। देखो हम लोग एकदम धीरे धीरे के एक पॉइंट को देखो, ये वीडियो को ना आप लोग एंड तक देखोगे तभी आपको समझ में आएगा, और आप लोग अपनी स्ट्रेटेजी बनाओ। अर्जी फर्जी वीडियो देख के स्ट्रेटेजीज नहीं बनेगा, ये फैक्चुअल डेटा, ये पूरा संडे का रिसर्च है अपना। ठीक है, अब देखो लिविंग वर्ल्ड में दो हज़ार तेईस से एक भी सवाल नहीं आया था, और बाईस, इक्कीस और बीस में आपका लगातार क्वेश्चन आया है। इसका मतलब ये हो सकता है कि एक सवाल आपका आ सकता है लिविंग वर्ल्ड से, या तो वो भी नहीं आएगा। ठीक है, अब Biological Classification से भी तेईस में कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन बाईस में दो क्वेश्चन आया था और इक्कीस और बीस में एक एक क्वेश्चन आए थे। अब Plant Kingdom के अंदर तुम बड़े गौर से देखना यहाँ पर, अब ये भी रटने वाला चैप्टर था, इससे भी उन्होंने डिलीट कर दिया टॉपिक्स को। Plant Kingdom से यूजुअली आपके तीन से चार क्वेश्चन ऑन एन एवरेज आपके हर साल बन रहे थे, लेकिन दो हज़ार तेईस में क्या हुआ है बच्चों, दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन को यहाँ पे कम कर दिया गया है। अब Animal Kingdom, अब इन्होंने क्या बोला, रट्टा वाला टॉपिक से अगर पूछना ही है ना, एक काम करो, हमने Animal Kingdom से दबा के पूछ लिया है। और Animal Kingdom का पिछले साल का ट्रेंड कैसा रहा है बच्चों, तो बीस के अंदर चार ही क्वेश्चन पूछा गया था और तीन दो और आपका तेईस में पांच सवाल आया है जी। इसका मतलब अगर तुम बड़े गौर से अगर देखोगे बच्चों तो चौबीस के अंदर हमें यह देखने को मिल सकता है कि Plant Kingdom को कहीं ना कहीं Weightage इसका बढ़ा दिया जाए, क्योंकि इसको लिंक कर देंगे वो sexual reproduction in flowering plant से। ठीक है, अब देखो मॉर्फोलॉजी आपको पढ़ना है पूरा एज it is, इसमें कोई कोताही नहीं करना है। एनाटॉमी भी आपको पूरा पढ़ना है बच्चों। अब स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स में इस साल ही कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, लेकिन इस साल ही अभी पूछा जाएगा चौबीस के अंदर। क्यों बच्चों? क्योंकि अभी इसके अंदर आपका फ्रॉग को इंक्लूड कर दिया गया है। फ्रॉग प्लस कॉकरोच दोनों है ना, तो मान के चलो कि दो एमसीक्यूज आपके इस साल ही आ सकते हैं।
ठीक है। आ जाओ अब सेल यूनिट ऑफ लाइफ का तुम देखना जी, पहले ट्रेंड में था ही नहीं, लेकिन इस बार लगातार आपके तीन एमसीक्यूज आए, इससे क्वेश्चंस आपके ज्यादा बन सकते हैं, ठीक है। अब बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है cell cycle and cell division. तुम देखो पांच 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 चार का Weightage रह चुका है। बायोमोलिक्यूल से भी आपके एग्जाम्पल बेस्ड मेटाबोलाइट वाले एमसीक्यूज बनते हैं, ओके। अच्छा, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स भी तुम्हारे सिलेबस में बिल्कुल भी नहीं है, और मिनरल न्यूट्रिशन भी आपके सिलेबस में नहीं है, और इस साल भी कोई सवाल नहीं पूछा गया था, ठीक है। लेकिन ट्रांसपोर्ट इन प्लांट से आपके तीन सवाल आए थे। बच्चों फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है because ये कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स हैं। इस साल ही तीन आया था और रेस्पिरेशन इन प्लांट से पांच सवाल पूछे गए थे। तो ये तो मान के चलो कि भैया 24 के अंदर आपको इसके अंदर से Weightage देखने को मिलेगा। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। अब 2023 के अंदर है ना बच्चों आपको चार सवाल आपके आए थे, ठीक है, और इससे बच्चों इस साल 24 में मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बनेंगे, ये मैं आपको गारंटी और दावे के साथ मैं कह रहा हूं। अब डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन तुम्हारे सिलेबस में है नहीं इस बारी, ठीक है, मैं लेकिन पूरा एनालिसिस कर रहा हूं तो मैंने डाल दिया। Breathing and exchange of gases से बच्चों एक सवाल आया था, बट 24 में दो सवाल से तीन सवाल आपका हो सकता है, क्यों? वो डाइजेशन को ये लोग यहाँ पे कंपनसेट करेंगे। अच्छा, बॉडी फ्लूइड्स आपको पढ़ना है, एक्सिडरी पढ़ना है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों लोकोमोशन, यहाँ पे मैकेनिज्म आता है ना वो स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी, वहां से आपके क्वेश्चंस अच्छे खासे बन सकते हैं आपके, ठीक है। और न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से आपके तीन सवाल पूछे गए थे और इस साल भी आसार है कि इससे सवाल आपके ज्यादा से ज्यादा आएंगे जी। अच्छा बच्चों, ये जो पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम NEET Alchemy पर या मेरी personal Telegram Anmol Sharma live दोनों पर आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। देखो ये बहुत हाईली रिसर्च डेटा है। अच्छा, अगर तुम देखोगे केमिकल कोऑर्डिनेशन और इंटीग्रेशन रेगुलेशन में तो तीन सवाल तेईस में आया था, मान के चलो कि चौबीस में भी सवाल आपके बनेंगे। रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म ये चैप्टर आपका डिलीट कर दिया गया है, लेकिन sexual reproduction in flowering plant में बच्चों आप अगर आप बड़े गौर से देखोगे एक ही सवाल था, लेकिन इस साल ही बढ़ेगा, दो से तीन सवाल हो सकते हैं। क्यों, किसके बेसिस पर बच्चों, किसके बेसिस पर? तो ये on the basis of reproduction in organism आपका डिलीट हुआ है। हाँ, ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ आपको अच्छे से पढ़ना है। हाँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस और तुम्हारा मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आपके हैं जी। अच्छा, इवोल्यूशन भी आपको पढ़ लेना है बच्चों, यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपके ठीक ठाक बनेंगे इस साल ही। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि यहाँ से भी अगर तुम देखोगे तो दो सवाल ऑन एन एवरेज पूछा गया है, 2020 में एक ही बार पांच सवाल आपका आ गया था। अच्छा, स्ट्रेटेजीज आपका ये चैप्टर है ही नहीं सिलेबस में। माइक्रोब्स एंड ह्यूमन वेलफेयर से आपके इसके क्वेश्चंस आपके ऐड हो जाएंगे, ये मान के चलो कि 24 में इनसे आपके तीन क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। अब बायोटेक प्रिंसिपल एंड प्रोसेस और एप्लीकेशन, ये दोनों आपका बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चों, इसको अच्छे से तुम गो थ्रू कर लो। पांच से छह सवाल का ऑन एन एवरेज यहाँ पे आपका रहा है। अच्छा, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन इकोलॉजी आपको अच्छे से पढ़ना है because इसमें डेटा बेस्ड क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा है बच्चों, ठीक है। अच्छा, इकोसिस्टम से तीन सवाल इस साल ही आए थे।
तो मान के चलो कि इकोसिस्टम से आपके क्वेश्चंस आएंगे और कंजर्वेशन से भी आएंगे बच्चों, आईयूसीएन वाले टॉपिक से। और ये एनवायरमेंटल इश्यूज तो इस बार है नहीं, लेकिन तेईस में आपके चार सवाल आए थे, तो वो लोग इसको सेपरेट कर देंगे तीन चैप्टर्स के अंदर, ठीक है। तो ये पूरा बाइफर्केशन है Biology chapter wise का। अच्छा बच्चों, अगर हम Physics अगर हम बात करेंगे, यूनिट वाइज अगर हम बात करेंगे, ठीक है बच्चों, फिजिकल वर्ल्ड और मेजरमेंट आपका सिक्स परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, और काइनामेटिक्स बच्चों छह percent, laws of motion दो percent, work energy and power चार परसेंट। अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो जो तुम्हारे पास मॉस है, motion of state of motion of system of particles and rigid body छह परसेंट। ग्रेविटेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये आपको करके जाना है। हमारे टाइम से इसकी Weightage उतनी ही है, ओके, चार percent. Properties of bulk matter छह परसेंट, थर्मोडायनामिक्स दो परसेंट और behaviour of perfect gas and KTG, okay, दो परसेंट। अच्छा, ऑसिलेशन और वेव, इसके कंसेप्ट आपके बहुत जगह यूज होते हैं, चार परसेंट इसका Weightage है बच्चों, ठीक है। आ जाओ जी, अब क्लास ट्वेल्थ का अगर आप बड़े गौर से देखोगे बच्चों, इलेक्ट्रोस्टैटिक वेरी इंपॉर्टेंट, आठ परसेंट इसका Weightage है, करंट इलेक्ट्रिसिटी छह परसेंट Weightage है, और magnetic effect of current and magnetism आठ परसेंट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन छह परसेंट। सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों आपका यहाँ पे ये सारे टॉपिक्स। अच्छा, ऑप्टिक्स का भी ना Weightage अभी कुछ सालों में बच्चों बहुत ज्यादा बढ़ गया ऑप्टिक्स का Weightage, ठीक है। ये लास्ट के जो तीन है ना आपके मॉडर्न Physics के, dual nature of motion, matter and radiation, atoms and model and electronic device, मिला के आपके बीस परसेंट अकेले ये बनाते हैं। अगर आपने अगर ये भी ठीक से कर लिया ना, आपके अच्छे खासे नंबर आपके बन सकते हैं जी, ठीक है। अच्छा, ये Chapterwise Weightage है बच्चों Physics का, आप लोग पीडीएफ में से देख लीजिएगा, ठीक है। आ जाओ जी, ये Physics की आपके पास कुल यहाँ पे कितने चैप्टर्स है बच्चों, इक्कीस चैप्टर्स हैं, इसकी प्रॉपरली पूरी यहाँ पे डिटेल डिस्क्रिप्शन दे दिया है। अच्छा, केमिस्ट्री के बारे में बच्चों अगर हम बात करेंगे तो बेसिक कंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री दो परसेंट इसका Weightage है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम चार percent, classification of element by periodicity वाला दो परसेंट, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते। केमिकल बॉन्डिंग कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, चार परसेंट है। States of matter gases and liquid चार परसेंट, ठीक है। थर्मोडायनामिक्स दो, अच्छा इक्विलिब्रियम का Weightage बच्चों बहुत ज्यादा है, दस परसेंट है ना। रिडॉक्स रिएक्शन से इसके रिडॉक्स रिएक्शन और से जो जो क्वेश्चंस है ना वो दूसरे चैप्टर में कॉन्सेप्ट बेस्ड बनते हैं आपके, ठीक है। और हाइड्रोजन तो भैया पढ़ो ना पढ़ो उसके बराबर। अच्छा, एस ब्लॉक चार percent, okay, P block element चार percent, organic chemistry basic principle और टेक्निक्स आपके छह परसेंट। ये क्लास इलेवेंथ का ये बच्चों। अच्छा, हाइड्रोकार्बन्स कोई नहीं, और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री अभी तो उन्होंने ये भी डिलीट कर दिया है, ठीक है, दो परसेंट है। अच्छा, क्लास ट्वेल्थ में अगर आप देखोगे तो सॉलिड स्टेट छह परसेंट इसका Weightage है, सोल्यूशन का Weightage नहीं बिकॉज इसके कंसेप्ट आपके दूसरे जगह पर यूज होते हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री छह परसेंट, केमिकल काइनेटिक्स चार, सरफेस केमिस्ट्री चार बच्चों, और general principle and process of isolation of element दो परसेंट।
पी ब्लॉक चार परसेंट, डी एंड एफ चार परसेंट और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड चार परसेंट। इसमें नॉमेनक्लेचर से क्वेश्चंस बहुत बनते हैं। आ जाओ, halo alkanes and halo arenes organic chemistry में दो percent, alcohol phenol and ether छह percent, aldehyde ketone and carboxylic acid आपके आठ percent, organic compound containing nitrogen दो परसेंट, बायोमोलिक्यूल्स बिल्कुल भी नहीं, वो मतलब बनेंगे नहीं क्वेश्चन, ऐसा बात ये नहीं, ऑप्शंस में आपके बन सकते हैं। पॉलीमर दो और आपके केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, ये अभी तक के इसके Weightage रह चुके हैं। अब यहाँ पे ना चैप्टर वाइज कंपैरिजन किया गया है तेईस, बाईस, इक्कीस और बीस का, आप लोग पीडीएफ से इसको गो थ्रू कर लीजिएगा। ओके ठीक है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का यहाँ पे मिला के आपका दिया हुआ है जी। कुल यहाँ पे आपके थर्टी चैप्टर्स आपके दिए गए हैं जी, ठीक है। अच्छा, तो ये बात आप लोगों को बड़े गौर से याद रखना है बच्चों। एक और एक बहुत इंपॉर्टेंट सूचना है, मैं आपको पहले बता दूं, जिसने अभी तक एनरोल नहीं किया जल्दी से एनरोल कर लेना बच्चों। कल सुबह से, कल शाम को छह बजे से हम लोग शुरू कर रहे हैं, okay, NEET PYQ chapter wise practice, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया, अभी फटाफट एनरोल कर लेना, फ्री क्लास है, पोल बेस्ड, और कमेंट सेक्शन में हैशटैग रेडी आप लोग जरूर से छोड़ दीजिएगा। अच्छा, एक और एक खबर है बच्चों आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, कि आप लोगों के लिए ट्वेंटी परसेंट ऑफ दिया जा रहा है। ओके, अनबॉक्स जो है आपका बच्चों वो अभी बैक आ चुका है जी। अब ये ऑफर ग्यारह से सोलह तक ही वैलिड है। Do use a code biology life to get this subscription, और आपको छह मंथ का आपको एक्सटेंशन भी देखने को मिलेगा। मतलब NEET 24 का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं छह महीने के लिए तो वो फोर्टीन थाउजेंड कुछ समथिंग का पड़ जाएगा, और ट्वेंटी फाइव के लिए अगर आप लेंगे तो थर्टी थ्री थाउजेंड कुछ समथिंग का, और ट्वेंटी सिक्स के लिए अगर आप लेते हैं तो बच्चों पचास हजार का कुछ समथिंग का पड़ जाएगा जी, ठीक है। और जरूर से अगर आप ये कोड लगाएंगे बायोलॉजी लाइफ तो आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपका अवेल हो जाएगा, ठीक है। और जल्दी से आप लोग एनरोल कर लो और ये पीडीएफ जाके आप लोग जरूर से देख लीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट है आपको एनालिसिस करना आना चाहिए बच्चों, ठीक है। कुछ डाउट रहेगा अगर अभी भी तो do let us know in the comment section. मिलते हैं आपको अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।